हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Exam Zest में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC mts havaldar के जितनी भी शिफ्ट हो चुकी है उनके अंदर किस टाइप से पैटर्न था एग्जाम में क्वेश्चन पूछने का, और आपका अगर आने वाली शिफ्ट में है, अपकमिंग शिफ्ट में आपका एग्जाम है, तो आप 80 प्लस स्कोर कैसे कर सकते हैं और एग्जाम का कंप्लीट एनालिसिस विद क्वेश्चंस के साथ और टॉपिक्स के साथ हम देखने वाले हैं। अगर आपका एग्जाम अभी तक नहीं हुआ है तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि एमटीएस के जितने भी शिफ्ट आ रही हैं, एमटीएस की जितनी भी शिफ्ट आ रही हैं एग्ज़ाम की, वो काफ़ी ज़्यादा ईजी ही आ रही हैं। तो उनके अंदर से आपको किन टॉपिक पर ज़्यादा फोकस करना है, मैं आपके लिए एक कंबाइंड वीडियो लेकर आया हूं जिसके अंदर चारों सब्जेक्ट के टॉपिक्स को मैंने कवर किया है और ज़्यादा ही ज़्यादा से ज़्यादा इसी इन्हीं टॉपिकों से जो है हर शिफ्ट में सवाल पूछे जा रहे हैं। तो रीजनिंग से हम लोग स्टार्ट करते हैं। रीजनिंग के अंदर आपका मिरर इमेज, मिरर इमेज का मतलब है कि एक आपको इमेज इमेज दे देगा, उसके दाईं ओर इमेज दे मिरर दे देगा और पूछेगा कि ये किस तरीके से आपका दिखाई देगा। उसके दो से तीन क्वेश्चन हर शिफ्ट के अंदर पूछे जा रहे हैं। सिटिंग अरेंजमेंट के दो से तीन क्वेश्चन है आपके पूछे जा रहे हैं हर शिफ्ट के अंदर, यही रेशो है। ऑड वन आउट का मतलब होता है कि एक अलग होगा, तीन एक जैसे होंगे, तो वो आपको एक छांटना होगा, उसके एक क्वेश्चन है। सीरीज कंप्लीशन, सीरीज कंप्लीशन का मतलब है कोडिंग आ जाएगी आपकी L M N, L M N करके फिर आगे कुछ आगे कुछ, तो वो एक क्वेश्चन मार्क दे देगा, वहाँ पर आपको पूरा करना होगा, उस टाइप का भी एक क्वेश्चन है। सिलोजिज्म की अगर बात करता हूँ तो वहाँ से भी आपका एक क्वेश्चन इसके अंदर से आया है। अगर बात करता हूँ ब्लड रिलेशन की, तो एक क्वेश्चन ब्लड रिलेशन से आया है, डायरेक्शन से एक क्वेश्चन, कोडिंग डिकोडिंग से। कोडिंग डिकोडिंग और सीरीज आप एक ही मान मान सकते हैं क्योंकि इसी टाइप का था सीरीज भी और कोडिंग भी। फिगर फॉर्मेशन के अंदर आपको कोई फिगर दे देगा, उसके अंदर चार फिगर वो बना देगा, एक के बारे में आपको पूछेगा कि आकृति में से ढूंढेगी कौन सा यहाँ पर सेट होगा। और एनालॉजी एंड सिमिलैरिटी के बारे में एक क्वेश्चन है, मैंने आपको बता ही दिया है। इसके अंदर सिमिलैरिटी पता करनी होती है कि ये इसके जैसा है या इसके जैसा नहीं है। टाइज से आपका एक क्वेश्चन आ रहा है हर शिफ्ट के अंदर। तो ये रीजनिंग के मैंने आपको जो है important topic बता दिए और आपके सत्रह से अठारह क्वेश्चन हर शिफ्ट के अंदर जो हैं पूछे ही जा रहे हैं। सिटिंग अरेंजमेंट का जो लेवल है किसी शिफ्ट में इजी रहता है, किसी शिफ्ट में जो है हार्ड रहता है, लेकिन बाकी जो भी आपके टॉपिक्स हैं वो इतने ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आप इजी अगर आप बहुत अच्छा भी नहीं जानते हैं रीजनिंग तो ईजीली आप 22 प्लस आराम से कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा दिमाग लगा लेंगे तो आप 25 भी कर सकते हैं। वहीं अगर मैं मैथ की बात करता हूँ तो मैथ के अंदर आपका टाइम एंड वर्क से एक सवाल आया था। टाइम एंड वर्क से आपका जो सवाल आया था वो सिंपल सवाल था। मैं यहाँ एस लिख देता हूँ, सिंपल सवाल था। Speed and speed and time से जो आपका सवाल आया था वो आपका थोड़ा सा मॉडरेट और कैलकुलेटिव था। सिंप्लीफिकेशन से इजी सवाल था और सी I S I से आपका एक सवाल था, वो काफ़ी इजी सवाल जो है पूछा जा रहा है। एवरेज का भी इजी सवाल है। एज का जो सवाल है वो थोड़ा सा डिफिकल्ट आ सकता है, एज से मॉडरेट सवाल बन रहे हैं क्योंकि। पाइप एंड कर्टेन से आपका इजी सवाल आएगा और ratio and proportion, ratio and proportion से आपका जो सवाल आएगा वो इस तरीके से आएगा कि ए और बी की जो इनकम है उसका रेशो आपको चार से तीन दिया हुआ है और उनके जो एक्सपेंडिचर है यानी कि जितना वो खर्च करते हैं उनका रेशो जो है दो अनुपात एक दिया हुआ है और उनकी बचत जो है वो हज़ार रुपये बचाते हैं, तो बी की इनकम बताइए। इस तरीके से आपका जो है रेशो एंड प्रोपोर्शन में क्वेश्चन आएगा। अगर थ्री डी की बात करते हैं तो अगर आपको सारे फॉर्मूले याद हैं थ्री डी के तो आप इजीली यहाँ से एक नंबर ले जाएंगे। वहीं अगर टू डी की बात करते हैं तो किसी किसी शिफ्ट के अंदर आ रहा है, किसी किसी शिफ्ट शिफ्ट के अंदर टू डी के दो सवाल आ जाते हैं, थ्री डी का नहीं आया है। टू डी के अंदर आपको बोल देगा कि एक आयात है, उसकी कुछ लम, उसकी कुछ ब्रेथ है, उसकी कुछ लेंथ है और उस पर पैंतालीस रुपये से हम अगर बाढ़ लगवाएंगे तो कितना खर्चा आएगा। कुछ इस तरीके से है, इजी सवाल है, आप इजीली इसको कर सकते हैं। बोट एंड स्ट्रीम से जो सवाल है आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा इसके अंदर, बाकी ये भी आपका इजीली हो जाएगा। टीआई के अंदर आपको टेबुलर टीआई भी दे सकता है, किसके अंदर आपके डाटा होंगे, और आपको पाई वाली भी दे सकता है, किसके अंदर आपसे वो एंगल वगैरह पूछ सकता है। नंबर सीरीज से एक सवाल था। H C F L C M से जो सवाल था वो कुछ इस तरीके से आ रहा है, सिंपल नहीं आ रहा है, जैसे कि आपको एलसीएम जो है वो एच सी एफ का 21 गुना है और एच सी एफ सॉरी और जो आपका एच सी एफ दिया हुआ है वो दिया हुआ है 21। तो इस प्रकार से एक संख्या का पहली और दूसरी संख्या का वो जोड़ दे देगा, कुछ भी दे सकता है। तो इस प्रकार से आपसे पहली और दूसरी संख्या फिर वो पूछेगा। तो इस प्रकार से आपके H C F L C M से सवाल आ रहे हैं। मिक्सचर से आपका एक ही सवाल आएगा कि इतना इतना जो दाल है, पैंतालीस रुपए की दाल को बयालीस रुपए की दाल से मिलाकर छियालीस रुपए में बेचते हैं, तो इस प्रकार का इसके अंदर सवाल आएगा। अगर मैं इंग्लिश की बात करता हूं तो बीस, इक्कीस से पच्चीस जो क्वेश्चन है आपके वो क्लोज टेस्ट के हैं, और क्लोज टेस्ट काफ़ी इजी है। अगर आप पढ़ सकते हैं, इंग्लिश समझ सकते हैं, तो आप इजीली यहाँ से पाँच नंबर ले सकते हैं। वहीं मैं बात करता हूँ एरर की। अगर आपको एरर में टेंस और जो रूल्स हैं वो याद हैं, भले ही ज़्यादा रूल ना भी याद हों, भले जो हाईलाइटेड रूल होते हैं, जैसे हार्डली के साथ आपका क्या आता है, हार्डली के साथ आपका वैन आता है, इसके अंदर हार्डली के साथ आपका वैन आता है, दैट नहीं आता। तो इस प्रकार के आपके रूल उस इन एरर्स इन एरर्स के अंदर जो मिस्टेक्स है, टेंस आपको कंटिन्यूअस दे देगा, लेकिन जो प्रेजेंट कंटिन्यूअस दे देगा, और जो आपकी वर्ब लगी हुई होगी वो पास्ट की लगी हुई होगी। तो ये सब आपको देख लेना है। एरर भी काफ़ी इजी है। वहीं बात करता हूँ अगर फिल इन द ब्लैंक्स की, तो फिल इन द ब्लैंक्स में आपके सेंटेंस दे देगा, उसके अंदर एक खाली छोड़ देगा, तो आपको वो भरना होगा। अगर आप उस सेंटेंस का जो है मतलब निकाल गए तो आप इजीली उसको कर जाएंगे, कोई ज़्यादा डिफिकल्ट वर्ड जो है इसके अंदर यूज़ नहीं हो रहे। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन जो है आपका, उससे आपके दो सवाल आए थे, और आने वाली शिफ्ट में भी यही रेशो रहा रहने वाला है, क्योंकि मैंने जो बात की है वो लगभग 200 कैंडिडेट से बात की है, और इन कैंडिडेट का अलग अलग शिफ्ट में एग्ज़ाम था, तो उन्होंने मुझे ये रिव्यू दिया है कि इस तरीके से सभी ने जो रिव्यू दिया है उसके बेस पर मैंने ये क्वेश्चन आपके लिए तैयार किए हैं कि इन टॉपिक से आपका क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ईडियम और फ्रेज से दो क्वेश्चन आएंगे, कंप्लीट स्पेलिंग स्पेल्ड से आपके दो क्वेश्चन आएंगे, उसके अंदर आपको करेक्ट स्पेलिंग भी पूछ सकता है, करेक्ट स्पेलिंग भी पूछ सकता है, और आपका इनकरेक्ट दे देगा तीन और करेक्ट होंगी एक, तो आपको वो छांटने के लिए भी बोल सकता है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ जीके की, तो जीके के अंदर आपके हिस्ट्री से दो सवाल आ रहे हैं, और हिस्ट्री इनकी मॉडर्न हिस्ट्री नहीं है, मॉडर्न हिस्ट्री इनकी नहीं है, आपका वेद में से इन्होंने सवाल दिया है, मतलब जो लास्ट वाली हिस्ट्री है जो आपकी, अगर आप लूसेंट पढ़ते हैं तो आपको जो पहले ही हिस्ट्री मिलती है आठ दस पेज की, उसमें से आप ये दो सवाल पूछ रहे हैं। कॉन्स्टिट्यूशन के जो भाग होते हैं वहाँ से एक सवाल हमेशा से ही पूछा जा रहा है, हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है, वरना तो अनुच्छेद के बारे में पूछ लेते हैं। और अनुसूचियाँ, अनुसूचियां जो हैं आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो सब आपको याद होनी चाहिए। करंट अफेयर से चार से पाँच सवाल आ रहे हैं अगर, और वो भी करंट अफेयर भी आपको जितना भी स्पोर्ट्स हुए हैं, स्पोर्ट्स इवेंट्स हुए हैं, उनको याद कर लीजिएगा, आपका काम बन जाएगा। आप यहाँ से चार पाँच सवाल इजीली कर पाएंगे। ज्योग्राफी से आपके दो सवाल आ रहे हैं। अगर आपको भारत का जो है नक्शा याद है, भारत का जो नक्शा है, सॉरी भारत का जो नक्शा है, अगर आपको वो याद है, वो याद है तो आप इजीली इस ज्योग्राफी के क्वेश्चन कर जाएंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन कोई पैटर्न क्वेश्चन नहीं है कि वहाँ से ले लिए यहाँ से ले लिए, इन्होंने ये क्वेश्चन बनाए हैं। तो इस वजह से जैसे कि एक शिफ्ट में आया था कि यहाँ पे गुजरात है और यहाँ पे उत्तर प्रदेश है, तो कोई गैस पाइपलाइन है तो गुजरात से उत्तर प्रदेश किस राज्य में जाती है, तो एक उन्होंने अरुणाचल प्रदेश दिया हुआ था, एक असम दिया हुआ था और एक मध्य प्रदेश दिया हुआ था। तो अगर आपको नक्शा याद है तो आप इजीली बता सकते हैं कि मध्य प्रदेश से होकर जा रही है। आर्ट एंड कल्चर से आपके जो है काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट बोल सकते हैं सवाल आ रहे हैं, क्योंकि वो उसके अंदर आपका फेस्टिवल्स भी पूछ रहा है, फेस्टिवल क्यों मनाया जाता है ये भी पूछ रहा है, कब मनाया जाता है ये भी पूछ रहा है। तो आर्ट एंड कल्चर को अगर आप पढ़ लें, लेकिन डीपली ना भी पढ़ें, तो आप एक या दो सवाल इसमें इजीली कर सकते हैं। बांस और रिवर से आपसे एक सवाल आया था। इस तो इन टॉपिक्स पर आपके जो है सवाल हर शिफ्ट के अंदर पूछे जा रहे हैं। तो आप अगर इन टॉपिक्स को अच्छे से कर लेते हैं, अच्छे से अगर कर लेते हैं तो आपका जो है 80 प्लस रो मार्क्स आना बिल्कुल तय है, क्योंकि बार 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 जो SSC MTS exam हो रहा है इन्हीं टॉपिक से आपसे सवाल पूछ रहा है। लेकिन जो क्वेश्चन है मैथ के और आपके रीजनिंग के वो बैन कर दिए गए हैं। फिर भी जीके के क्वेश्चन तो आप देख ही सकते हैं, क्योंकि सब शिफ्ट वाले जो है एनालिसिस बता ही देते हैं सब शिफ्ट का कि इसके अंदर कौन से सवाल आए थे, तो आप इजीली जीके को भी जो मैंने टॉपिक्स बताए इनसे मैच कर सकते हैं। ये ऑथेंटिक है, रियल हैं टॉपिक, कोई मैंने फेक इधर उधर से नहीं लिखे हैं, तो आप विश्वास कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नहीं दबाया है तो प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.